om shanti. 14 September 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो वरदान दिया, वरदान का मनन कर उसका स्वरूप बनेंगे। बाबा वरदान में बोले, कंट्रोलिंग पावर द्वारा स्व को कंट्रोल कर फुल स्टॉप लगाने वाले सदा समर्थ आत्मा भव। बाबा आज हम बच्चों को सदा समर्थ आत्मा भव का वरदान देते। वरदान में बाबा कहते, कंट्रोलिंग पावर द्वारा स्व को कंट्रोल कर फुल स्टॉप लगाने वाले सदा समर्थ आत्मा भव। डिटेल में बाबा समझाते, बिंदु स्वरूप बाप और बिंदु स्वरूप आत्मा दोनों की स्मृति फुल स्टॉप अर्थात बिंदु लगाने में समर्थ बना देती है। समर्थ आत्मा के पास स्व के ऊपर कंट्रोल करने की कंट्रोलिंग पावर होती है। अर्थात बाबा आज हम बच्चों को अपने संकल्पों पर कंट्रोल करने की पावर बढ़ाने की विधि बताते। बाबा कहते, आत्मा अनुभव करो स्वयं को और परमात्मा पिता की लगन में मगन रहो। बिंदु बाप को बिंदु आत्मा बनकर जब याद करेंगे तो संकल्पों के तूफानों पर ब्रेक लग जाएगा, अर्थात कंट्रोलिंग पावर बढ़ जाएगी। बाबा कहते, बिंदु बाप बिंदु आत्मा की स्मृति बिंदु फुल स्टॉप लगाने में मदद करती है। बाबा ने हम बच्चों को तीन बिंदियों की जो नॉलेज दी है, बाबा बिंदी, मैं आत्मा बिंदी, ड्रामा बिंदी, तीनों अविनाशी हैं, तीनों का पार्ट उनमें नुदा हुआ है। तो बाबा कहते, कोई भी परिस्थिति देखकर, किसी भी आत्मा का पार्ट देखकर अपने ऊपर प्रभाव ना लो, अचल अडोल रहकर समर्थ संकल्प करो, समर्थ बनो। तो जितना जितना हम व्यर्थ में अपने समय और शक्तियों को बचाते हैं, अपनी सबसे बड़ी शक्ति संकल्प शक्ति को बचाते हैं, तो बाबा कहते स्वतः समर्थ बन जाते हो। कोई कोई बच्चे कहते हैं व्यर्थ संकल्पों के तूफान आते हैं, तो बाबा श्रीमत देते व्यर्थ को समाप्त करने के लिए समर्थ संकल्पों का ऐसा घेराव डालो कि व्यर्थ स्वतः समाप्त हो जाए। आप बच्चे समर्थ संकल्पों के भ्रमण में अपना समय तथा शक्तियां सफल करो। तो जितना जितना बिंदु बाप की स्मृति में रहेंगे, बिंदु आत्मा खुद को अनुभव करेंगे, उतना उतना अपनी कंट्रोलिंग पावर को बढ़ा सकेंगे, स्व पर कंट्रोल कर सकेंगे, स्व परिवर्तन के आधार पर विश्व का परिवर्तन कर सकेंगे। आगे बाबा कहते वह दूसरों को कंट्रोल नहीं करते, लेकिन स्व पर कंट्रोल रख परिवर्तन की शक्ति को कार्य में लगाते हैं। उनमें रॉन्ग को राइट करने की शक्ति होती है। वह कभी ऐसे नहीं कहते कि क्या मुझे ही मरना है, मुझे ही सहन करना है। समर्थ आत्मा यही समझती कि यह मरना नहीं, लेकिन स्वर्ग में स्वराज्य लेना है। तो स्वर्ग में स्वराज्य लेने का आधार बाबा बताते फुल स्टॉप कंट्रोलिंग पावर। जो बच्चे फुल स्टॉप कंट्रोलिंग पावर के आधार पर स्व को परिवर्तन करते हैं, कोई भी आत्मा का व्यवहार हो, कोई भी आत्मा के संबंध संपर्क में आना हो, सर्व आत्माओं के प्रति दया की भावना रखते हो। क्योंकि बाबा कहते राजा वे ही बनेंगे जो अपनी प्रजा का कल्याण करेंगे। तो जब हम आधारमूर्त आत्मा हैं, पूर्वज आत्मा हैं, तो परवश आत्माओं पर रहम करना है, दया भाव रखना है, समाने की शक्ति द्वारा सर्व तूफानों को समा लेना है, हर परिस्थिति को समा जाना है, यही सोचकर कि ये अज्ञानी आत्मा है, ये परवश आत्मा है, इनका पार्ट जो है वे एक्यूरेट बजा रहे हैं, मुझे अपना पार्ट बजाना है। तो साक्षी होकर सर्व आत्माओं का पार्ट देखते हुए अचल अडोल रहकर लक्ष्य को स्मृति में रख लक्षण धारण करते हुए बाबा कहते समर्थ आत्मा बनो। जिसके लिए बाबा हम बच्चों को सदा श्रीमत देते, एकाग्रता की शक्ति को बढ़ाओ, एकांतवासी बनो। जितना जितना अपने मन और बुद्धि को एक बाप पर एकाग्र रखोगे, उतनी उतनी कंट्रोलिंग पावर आएगी। व्यर्थ संकल्पों के तूफानों को सेकेंड में बिंदी लगाकर जब चाहो जितनी देर चाहो अपने मन बुद्धि को स्थिर कर सकते हो।
तो बाबा की यही श्रीमत कंट्रोलिंग पावर द्वारा स्व को कंट्रोल कर फुल स्टॉप लगाकर समर्थ आत्मा बन जाओ। स्लोगन में बाबा कहते, बाप को प्रत्यक्ष करने के निमित्त वही बन सकते जिनके हर संकल्प में दृढ़ता की विशेषता हो। बाप को प्रत्यक्ष करने के निमित्त वही बन सकते हैं जिनके हर संकल्प में दृढ़ता की विशेषता हो। अर्थात हमारा पिता परमात्मा एक दृढ़ संकल्प के आधार पर सारे विश्व का परिवर्तन करने के लिए आते और हम बच्चों को विश्व कल्याण अर्थात विश्व परिवर्तन के निमित्त बनाते। तो जो बच्चे बाप समान बनते, बाप समान दृढ़ संकल्प करते, उन बच्चों को बाबा कहते यही बाप की प्रत्यक्षता कराने के निमित्त बन सकते हैं। जो बच्चे दृढ़ संकल्प करते हैं, दृढ़ संकल्प की विशेषताओं से भरे होते हैं, वे ही बाप की प्रत्यक्षता के निमित्त बनते हैं। आज बाबा ने हम बच्चों को मुख्य सार सुनाया, सार का मनन करेंगे। बाबा कहते, मीठे बच्चे, यह रावण की शोक वाटिका है जिसमें सब दुखी हैं। अभी तुम रावण को भगा रहे हो, फिर जय जयकार हो जाएगी, सब अशोक वाटिका में चले जाएंगे। मीठे बच्चे, वह यह रावण की शोक वाटिका है जिसमें सब दुखी हैं। अभी तुम रावण को भगा रहे हो, फिर जय जयकार हो जाएगी, सब अशोक वाटिका में चले जाएंगे। प्रश्न किया बाबा ने, प्रजा में भी ऊंच पद किस आधार पर प्राप्त हो सकता है, उसका मिसाल कौन सा है? प्रजा में भी ऊंच पद किस आधार पर प्राप्त हो सकता है, उसका मिसाल कौन सा है? उत्तर में बाबा कहते, प्रजा में ऊंच पद पाने के लिए जो भी चावल मुट्ठी तुम्हारे पास है वह सब सुदामे मिसल बाप के हवाले करो। दिखाते हैं ना, सुदामा ने चावल मुट्ठी दी तो महल मिल गए। बाकी राजाई पद के लिए तो अच्छी रीति पढ़ना है, पूरा पवित्र बनना है, अपना सब कुछ इंश्योर कर देना है। गीत सुनाया बाबा ने, आखिर वह दिन आया आज। धारणा के लिए मुख्य सार में बाबा बोले, पहली पॉइंट, राजाई पद लेने के लिए पूरा श्रीमत पर चलना है, किसी भी चीज में ममत्व नहीं रखना है। मेरा तो एक बाबा दूसरा ना कोई, यही पाठ पक्का करना है।
राजाई पद लेने के लिए पूरा श्रीमत पर चलना है, किसी भी चीज में ममत्व नहीं रखना है। मेरा तो एक बाप, दूसरा ना कोई, यही पाठ पक्का करना है। दूसरी पॉइंट बाबा कहते, hear no evil, see no evil, talk no evil, think no evil. बाप के इस डायरेक्शन पर चल, मंदिर लायक बनना है। Hear no evil, see no evil, talk no evil, think no evil, बाप के इसी डायरेक्शन पर चल, मंदिर लायक बनना है। तो ये थे बाबा के महावाक्य। अच्छा, ओम शांति।